श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तो 직접 ये राशीफल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ावाते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तो ये दिन आपको मिले जुले फल प्रतिपादित करेगा ये दिन बुरा तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं कहा जा सकता फिर भी अच्चे सयोग होने के कारण ये दिन आपके लिए शुभी रहेगा इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में तीसरे भाव में रहेंगे थर्ड हाउस में रहेंगे और वहां से भागिस्थान पर दुरुष्टी डालेंगे तो दिन काफी अच्छा और भागेशाली साबित हो सकता है तीसरा भाव पराक्रम का स्थान कहलाता है तो इस समय में आप पराक्रमी रहोगे जी हां जो भी काम हाथ में लोगे उसे आप अच्छे से निभाओगे इस समय में लगबग हर चेत्र में आपको काम्याबी मिलेगी सुबह से ही आप प्रसन रहोगे की लेकर आया है तो अच्छे समय का अच्छा अलाब जरूर उठाए इस समय में आपकी धार्मिक चीदों की और रुची बढ़ती दिखाए देगी आप धार्मिक रहोगे इस समय में धार्मिक यात्राय भी हो सकती है और घर में कोई धार्मिक कार्य भी संपन हो सकता है दोस्त आप इस वक्त एक अच्छे वक्ता के रूप में नजर आ रहे हो, अगर कोई सरकारी काम करना है, तो कर लिजिये काम सफल होगा, समय बिल्कुल सही है, किसी नई चीज की खरेदारी करनी है, कोई बड़ी खरेदारी करनी है, या कोई नया काम शुरू करना है, नया बिजनेस श खेल खुद से सम्मंदित खेत्र से जुड़े लोगों के लिए समय काफी अच्छा है और डिफेंस सेक्टर में काम करने वाले लोगों के लिए भी समय बहुती बढ़िया रहेगा प्रमोशन या नया जाब पाने के लिए भी समय आपके लिए अनुकूल रहेगा अगर इस तरह का कोई काम आपको करना है तो प्रयाज जरूर करे आप सफल हो सकते है इस समय में यात्रा के भी अच्छे योग बन रहे है अपने बिजनेस या जौब से सम्मंदित यात्रा भी सफल रहेगी विदेश यात्रा के योग भी समय में पर रहे है विदेश से धन कमाने के मोगे भी मिल सकते है इस दिन आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी और आप शांत्व आनंदी जीवन का अनुभव करेंगे तो देखे तो लगबग हर क्षेत्र में काम्याभी वसफलता इस दिन आपको मिलते दिखाई दे रही है नोकरी करने वालों के लिए और व्यापारियों के लिए समय हर प्रकार से शुबसाबित होगा अगर स्टूडन्स की बात करते है तो स्टूडन्स को छोटी मोटी बहारी रुकावटे आ सकती है इससे पढ़ाई थोड़ी दिस्ट कोई ऐसा रिष्टा आपके जीवन में बन सकता है जो आपने सोचा तक नहीं होगा जी हाँ जीवन के हर बलका पूरा आनंद उठाने की कोशिश जरूर करें और आपके और आपके अपनों की जीवन को खुशियों से भर दें इस दिन आपका स्वास्तिय बढ़िया रहेगा आपका स्वास्तिय बिलकुल ठीक रहेगा स्वस्त और मस्त रहोगे इस समय में हरे रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर अध रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बात ये वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखें व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है। अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सपलता प्राप्त होती है परंटु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है। जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान उनको अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की हैं तो बहुती अच्छी बात है वहां पर उन्हें होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उ साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास ब पूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन मे खुशिया ला सकते हैं तरक्य ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद